अल्मोड़ा पुलिस के थाना लमगड़ा टीम ने पोक्सो एक्ट के आरोपी को रुद्रपुर उधम सिंह नगर से गिरफ्तार किया है। आपको बता दें कि 26 अगस्त को लमगड़ा क्षेत्र निवासी एक व्यक्ति ने अपनी नाबालिग बेटी की घर से बिना बताए कहीं चले जाने और घर वापस नहीं आने के संबंध में तहरीर दी थी, जिस तहरीर के आधार पर थाना लमगड़ा में मुकदमा दर्ज किया गया और एसएसपी अल्मोड़ा देवेंद्र पिंचा द्वारा मामले की संवेदनशीलता को देखते हुए तत्काल संज्ञान लेकर सीओ अल्मोड़ा और थाना अध्यक्ष लमगड़ा को टीम गठित कर गुमशुदा नाबालिग बालिका को जल्द बरामद करने और संलिप्त अभियुक्त को गिरफ्तार करने के लिए आवश्यक निर्देश दिए गए। जिसके बाद विमल प्रसाद सीओ अल्मोड़ा के पर्यवेक्षण में थाना अध्यक्ष लमगड़ा राहुल राठी द्वारा पुलिस टीम का गठन कर तत्काल नाबालिग बालिका की खोजबीन शुरू की गई। तो वहीं अब गठित टीम द्वारा सुरागर्शी, पतारसी और जानकारी जुटाकर अथक प्रयास करते हुए आज रुद्रपुर से गुमशुदा नाबालिग बालिका को अभियुक्त के कब्जे से छुड़ाया गया और अभियुक्त को गिरफ्तार कर पीड़िता के बयानों के आधार पर आवश्यक कार्रवाई की गई।